नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं सभी कुशल मंगल से होंगे। स्वागत है आपका आपके channel exotic plants and care में। दोस्तों, कुदरत ने प्राकृतिक मोती बरसाना शुरू कर दिया है और हमारे गार्डन में भी वो मोती साफ देखने को मिल रहे हैं। कितने प्यारे लगते हैं ये मोती, आप भी देख रहे हैं। वैसे तो कुदरत की बनाई हर चीज़ ही सुंदर होती है, उसका कोई तोड़ होता ही नहीं है, उसके आगे सब चीज़ बेकार होती हैं। लेकिन कभी-कभी कुदरत की सुंदर दिखने वाली कुछ चीज़ें हमारे लिए घातक साबित हो जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ इन्हीं प्राकृतिक मोतियों की, जो कि आपको इतने सुंदर दिख रहे हैं। इनको हम ड्रॉपलेट्स ऑफ ड्यू भी कहते हैं और ये कभी-कभी हमारे adenium प्लांट के लिए बहुत ही ख़तरनाक साबित हो जाती हैं। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक भी यही है, adenium प्लांट और ओस की बूंदें। आज की वीडियो में हम यही आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि इनसे हमें क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं और ये तो नेचुरल ही है, प्राकृतिक है, तो इनसे हमें अपने adenium प्लांट को कैसे बचाना है। तो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके channel exotic plants and care में। दोस्तों, आप वीडियो में देख ही रहे हैं कि कैसे ओस की बूंदें adenium के पत्तों पर फैली हुई हैं और साथ ही फ्लावर बर्ड्स को भी नुकसान पहुंचा रही हैं। तो चलिए समझाते हैं विस्तार से। दोस्तों, ओस की बूंदें रेगुलर हमारे किसी प्लांट पर पड़ते हैं तो उसको नुकसान तो पहुंचाते ही हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा असर पड़ता है हमारे adenium पर लगे हुए सीड पॉड पर, क्योंकि सीड पॉड हमेशा भीगा रहे तो वो डैमेज हो जाता है, उसके अंदर के सीड्स अनहेल्दी हो जाते हैं। आप देख रहे हैं इसके ऊपर जो ओस की बूंदें पड़ी हुई हैं, ये धीरे-धीरे इसके अंदर चली जाएंगी, यानी कि ये सीड पॉड उसको ऑब्जर्व कर लेगा। तो सीड्स का अनहेल्दी होना तो लाजमी ही है। अब आप मेरे इस प्लांट को देख रहे हैं, ओस की बूंदें पूरे अच्छे तरीके से हमारे लीफ पर गिरी हुई हैं और उस पर छोटे-छोटे सीड पॉड भी लगे हुए हैं और उन सीड पॉड पर भी वह ओस की बूंदें पड़ी हुई हैं। तो ये हमारे प्लांट को डैमेज तो करेंगी ही। दोस्तों, अपनी एक वीडियो में मैंने पहले भी बताया था कि सर्दियां आने वाली हों और बरसात हो जाए तो उसका रुका हुआ पानी भी नुकसान पहुंचाता है। अब आप देख रहे हैं कि इस तरह के फ्लावर अब लीफ पर गिरेंगे तो वो गलेगा ही, साथ में वो ब्रांच पर भी गिर सकते हैं, सीड पॉड पर भी गिर सकते हैं। दोस्तों, इन्हीं ओस की बूंदों की वजह से ही हमारे adenium प्लांट की जो ब्रांच की ऊपर की टिप होती हैं वो बर्न हो जाती हैं और वो ब्लैक कलर में कन्वर्ट हो जाती हैं और वो स्प्राउट नहीं होती हैं। यदि हमारे किसी प्लांट पर न्यू फ्लावर आने वाले होते हैं, क्योंकि ऐसा होता है कि कुछ adenium प्लांट ऐसे भी होते हैं जो थोड़ा सर्दी का समय नज़दीक होता है तो फ्लावरिंग करते हैं, तो इस तरह की ओस की बूंदें उनकी जो फ्लावर बर्ड्स होते हैं उनको बर्न कर देती हैं, वो ब्लूम नहीं हो पाते हैं। adenium प्लांट की जब ब्रांच टिप ब्लैक होना शुरू हो जाती हैं, आप कहीं-कहीं देख रहे होंगे कुछ ब्रांच टिप जो है ब्लैक हो गई हैं, तो इसका एक ये भी मतलब होता है कि adenium प्लांट अब डोरमेंसी पीरियड में जाना शुरू हो गया है, क्योंकि डोरमेंसी पीरियड में adenium प्लांट की ग्रोथ रुक जाती है। और यदि ये ब्लैक टिप आपकी ब्रांच पर गर्मियों के समय में भी बन जाए तो यानी कि आपका प्लांट ग्रोथ नहीं कर रहा है, उसके रूट में समस्या हो सकती है। उस समय आपको अपने adenium प्लांट को रिपोर्ट कर देना चाहिए। लेकिन डोरमेंसी पीरियड जब चल रहा होता है उस समय प्लांट को रिपोर्ट नहीं करना चाहिए। यदि आप उसको पोट से बाहर निकाल के रखना चाहें तो रख सकते हैं। अब फ़िलहाल जो है हमारे adenium प्लांट का सर्दियों का समय शुरू हो रहा है, यानी कि डोरमेंसी अभी स्टार्ट पूरी तरीके से नहीं हुई है, लेकिन जाना शुरू हो गई है। इस दौरान यदि हमारे adenium प्लांट में कोई समस्या हो जाती है तो वह पूरी सर्दियां ठीक नहीं होती है और प्लांट पूरी तरीके से रोट भी हो सकता है। अब आप देख रहे हैं कुछ हमारे adenium प्लांट की जो लीफ येलो हो गई थी उनके ऊपर भी ये ओस की बूंद पड़ी है, तो इन्होंने गलना स्टार्ट कर दिया है। जो हेल्दी और ग्रीन लीफ है वो थोड़ा लास्ट में गलती हैं या उनमें गलने में समय लगता है, लेकिन जो येलो लीफ हो गई हैं यानी कि वो ऑलरेडी कमज़ोर हैं तो वो पहले गल जाती हैं। अब देख रहे हैं कि ओस की बूंद जो है पानी के रूप में बन के हमारे कोडेक्स के ऊपर ऊपर से नीचे की तरफ आ रही है। ये ओस की बूंदें हमारे adenium के कोडेक्स को हमेशा गीला रखती हैं सर्दियों में। बिना पानी दिए ही हमारा adenium का कोडेक्स अगर गीला रहे 24 आवर, यानी कि पूरे हफ्ते भर अगर वो गीला रहे तो आपका adenium प्लांट रोट होना लाजमी है। तो हमें इसका उपाय तो करना ही होगा, वरना तो ये ओस की बूंदें हमारे adenium प्लांट को बिना बोले ही पानी देती रहेंगी। और आप देख रहे हैं कि किस तरीके से हमारा adenium का ये प्लांट है और इसकी जो रूट है वो थोड़ा सा ड्राई हो गई थी, मतलब रोट हो गई थी, वो ठीक भी हो गई थी, अभी ये टाइट है, लेकिन इसके ऊपर पानी पड़ता रहेगा तो ये ख़राब हो जाएगा। अब देख रहे हैं इसके ऊपर फंगस भी लगी हुई है, तो इस फंगस को हमें छुटा लेना चाहिए और इसको थोड़ा ओस से अलग ही रखना चाहिए, क्योंकि ये फंगस हमारे adenium प्लांट को पूरा ख़त्म कर देता है। ओस की बूंदें हमारे adenium प्लांट की लीफ और सीड पॉड को नुकसान तो पहुंचाती ही है और साथ में कोडेक्स को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। अब आप देख रहे हैं इसी कंडीशन में हमारा adenium प्लांट का कोडेक्स यदि बना रहे पूरे दिन और रात तो इसका रोट होना तो लाजमी ही है। तो इसके लिए हमें जो उपाय करना होगा मैं आपको आगे इसका बताऊंगा, लेकिन अभी और, और कौन-कौन सी समस्याएं हो सकती हैं, किस तरीके से आप उसको डिफाइन कर सकते हैं, आपको मैं वो दिखा रहा हूँ। दोस्तों, जब लीफ ड्राई हो जाती हैं तो वो अपनी ब्रांच से अलग हो जाती हैं, तो कभी-कभी वो कोडेक्स के ऊपर अंदर ब्रांच में फंस जाती हैं और उसके बाद अगर उस पर पानी पड़ता रहे तो वो है गल भी जाती हैं। उनके गलने की वजह से वो पूरे adenium के कोडेक्स को भी गला देती हैं या फिर उस पर कोई निशान ज़रूर बनाएंगी। यदि आपका adenium प्लांट टेरेस पे ओपन रखा है तो आपको इस तरीके से समय-समय पर चेक करते रहना है और उसके ऊपर गिरने वाली लीफ को हटाते रहना चाहिए। सर्दियां जब आने वाली होती हैं तो पॉट के अंदर साइड में जो लीफ होती हैं उनको भी हटा देना चाहिए। कोडेक्स के आसपास नमी वाली कोई चीज़ इकट्ठा ना होने दें। अब आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ, हमारा ये adenium प्लांट था, इसकी जो एक रूट है आप देख रहे हैं वो ड्राई हो गई थी। उसके ड्राई होने से ये अच्छा सिम्टम है कि हमारे adenium प्लांट को कोई दिक्कत नहीं है, वो सुरक्षित है। लेकिन ओस की बूंद मैंने आपको दिखाया पत्तों से होकर नीचे कोडेक्स पे जाती रहेंगी तो इसको हमेशा गीला रखेंगी और ये और दूसरी एरिया को भी डिफेक्टेड करेगा ही। छोटे सीड पॉड के ऊपर एक रोआदार परत होती है तो ये ओस की बूंद उसको जल्दी से इफ़ेक्ट करती है, ज़्यादा लंबे समय तक सीड पॉड के ऊपर चिपकी रहती है। आपको मैं दिखाता हूँ, ये जो आप देख रहे हैं ये फ्लावर बर्ड्स हैं और इसके साथ कई सारे फ्लावर बर्ड्स थे, लेकिन फ़िलहाल इसके अंदर दो ही ऐसा लग रहा है कि ब्लूम करेंगे और आगे पता नहीं है कि कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। क्या पता ओस की बूंद इनको भी डैमेज कर दे। आप देख रहे हैं कि किस तरीके से इसने जो छोटे-छोटे आप देख रहे हैं पॉट्स, ये हमारे सीड, अ, फ्लावर बर्ड्स थे तो ये डैमेज हो गए हैं। ये आप देखिए इस तरीके से ये डैमेज हो जाते हैं और इनकी जो ब्रांच है, जो टिप है, वो फिर आगे ग्रोथ नहीं करती है। तो ये कंडीशन हमारी इन दिनों में इस वजह से बन जाती है और ये फिर हमारा adenium प्लांट डोरमेंसी में होने की वजह से इसकी ब्रांच भी ग्रोथ नहीं करती है। आप देख रहे हैं किस तरीके से ये बर्न करती है। कभी-कभी तो दोस्तों ऐसी कंडीशन भी बन जाती है कि डोरमेंसी से बाहर आने के बाद adenium प्लांट की जो ब्रांच है वो आगे बढ़ती नहीं है और उन पर फ्लावर बर्ड्स भी नहीं आते हैं, तो हमें adenium प्लांट की ब्रांच को प्रून करना पड़ता है। दोस्तों ओस की बूंदों से होने वाली ये सब समस्याएं आपके प्लांट के साथ देखने को मिलेंगी, तो उसके बचाव के लिए आपको ग्रीन नेट का इस्तेमाल करना है, जिसका अनुपात 60-40 का होना चाहिए। उसके ऊपर ओस की बूंदें गिरेंगी लेकिन नीचे प्लांट्स पर नहीं पहुंच पाएंगी और जब तक उस पर दूसरी बूंद गिरेंगी तब तक वो पूरे दिन में सूख जाएगी। दोस्तों आपको ये जो अनुपात मैंने आपको बताया है 60-40 का, इसको ध्यान में रखना है। ये अनुपात ही आपके प्लांट में इस तरह की बनने वाली नमी को रोक के रखेगा और आपके प्लांट की रूट्स को भी सुरक्षित रखेगा, प्लांट्स को भी रखेगा, सीड पॉड को भी रखेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो हमारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और यदि वीडियो आपको पसंद आई है तो लाइक का बटन दबाना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।